सबको जय यीशु की। फिर एक बार मुझे यह सौभाग्य प्राप्त हुआ है कि मैं ईश्वर के दिव्य वचनों को लेकर आप सबों से बातें करूँ, प्रभु का संदेश सुनाऊं और इस प्रकार से हम सभी प्रभु का संदेश सुनकर प्रभु के संदेश पर मनन चिंतन करते हुए हम सभी आनंद मनाएँ। ये आनंद मनाने का अवसर है क्योंकि जो हम लोग सुनने वाले हैं वो प्रभु का वचन है। प्रभु का वचन जितनी बार हम सुनेंगे उतना हमें हम सबों को आशीष मिलेगी, कृपा मिलेगी, अनुग्रह मिलेगा। संत योहन के द्वारा रचित सुसमाचार अध्याय 20 पद संख्या 19 से आगे। उसी दिन अर्थात सप्ताह के प्रथम दिन संध्या समय जब शिष्य यहूदियों के भय से द्वार बंद किए एकत्र थे, ईसा उनके बीच आकर खड़े हो गए। उन्होंने शिष्यों से कहा, तुम्हें शांति मिले। और इसके बाद उन्हें अपने हाथ और अपनी बगल दिखाई। प्रभु को देखकर शिष्य आनंदित हो उठे। ईसा ने उनसे फिर कहा, तुम्हें शांति मिले। जिस प्रकार पिता ने मुझे भेजा उसी प्रकार मैं तुम्हें भेजता हूँ। इन शब्दों के बाद ईसा ने उन पर फूंक कर कहा, पवित्र आत्मा को ग्रहण करो। तुम जिन लोगों के पाप क्षमा करोगे वे अपने पापों से मुक्त हो जाएँगे, और जिन लोगों के पाप क्षमा नहीं करोगे वे अपने पापों से बंधे रहेंगे। प्रभु का सुसमाचार। प्रभु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, प्रभु यीशु मसीह अपने मृत्यु के बाद तीसरे दिन जी उठे और अपने पुनरुत्थान के बाद सबसे पहले अपने प्रेरितों से मिलने जाते हैं। अपने प्रेरितों से जैसे मिलते हैं उन्हें अभिवादन करते हैं इन शब्दों के साथ, तुम्हें शांति मिले, पीस बी टू you, तुम्हें शांति मिले। और इस बात को प्रभु यीशु मसीह बार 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 दोहराते हैं। पुनरुत्थान के बाद जब जब अपने शिष्यों को अलग-अलग समुदाय में जब मिलते हैं, जब 12 लोग एक साथ थे, जब 11 लोग थे, जब 10 लोग थे, जब 500 का समूह था, अलग-अलग समय में प्रभु यीशु मसीह इन्हीं शब्दों को लेकर बार-बार उन्हें संबोधित करते हैं और कहते हैं, तुम्हें शांति मिले, तुम्हें शांति मिले, peace be to you, peace be to you. इस बात को हम लोग आज के दिन में समझने की चेष्टा करें, प्रयास करें, कोशिश करें। आखिर प्रभु यीशु मसीह ने बार-बार इन शब्दों के इस्तेमाल करते हुए अपने शिष्यों को अभिवादन क्यों किया कि तुम्हें शांति मिले। और इस बात को हमें समझने की आवश्यकता है। शांति को समझने के लिए अशांति के बारे में थोड़ा बहुत हमें ध्यान देना होगा, सोचना होगा। आप जरा सोच लीजिए, जहां अशांति है वहां के बारे में सोच लीजिए काल्पनिक रूप से।
जो इंसान अशांत है, शांत नहीं है, अशांत है, टेंस्ड है, तनाव में है, परेशानियों में है, उसके बारे में जरा सोच लीजिए काल्पनिक रूप से। जिस परिवार में शांति नहीं है, लड़ाई झगड़ा है, क्लेश है, मारपीट है, तनाव भरी परिस्थिति है, डर है, उस परिवार के बारे में सोच लीजिए काल्पनिक रूप से। जिस राज्य में या जिस देश में लड़ाई है किसी बात को लेके, उस जगह के बारे में सोच लीजिए काल्पनिक रूप से। जब हम इस बात को समझ जाएँगे अशांति क्या है, अशांति क्या करती है, अशांति किस प्रकार से इंसान के जीवन को, व्यक्तिगत जीवन को, पारिवारिक जीवन को, समुदाय के जीवन को, समाज के जीवन को, देश के जीवन को, विश्व के जीवन को बर्बाद कर सकता है, इस बात को जब हम समझ जाएँगे, हम शांति के बारे में समझ जाएँगे। दिन की रोशनी के बारे में समझने के लिए हमें अंधेरे का सामना करना पड़ता है। अंधेरे की गहराई, अंधेरे का अंधेरा जब हमें समझ में आता है, उस दिए का महत्व हमें समझ में आता है। रात के समय मान लो वहाँ पर बिजली नहीं है, कोई लाइट नहीं है, कोई किसी प्रकार का प्रकाश वहाँ पर नहीं है, एक छोटी सी मोमबत्ती जलाने पर, छोटा सा दिया जलाने पर कितनी रोशनी वहाँ पर फैलती है। ये इस छोटी सी दिया के द्वारा, एक मोमबत्ती के द्वारा हम समझ सकते हैं अंधेरा किस प्रकार से भाग जाता है। तब हमें ज्योति का महत्व समझ में आता है। उसी प्रकार से शांति के बारे में समझने के लिए वो अशांतमय वातावरण या लोग या व्यक्ति या माहौल जब हम समझेंगे, प्रभु की शांति के बारे में हम लोग गहराई से समझ पाएँगे। Hallelujah, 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 hallelujah. अब प्रभु यीशु मसीह अपने शिष्यों के पास बार-बार आके कहता है, तुम्हें शांति मिले, पीस बी टू you, तुम्हें शांति मिले। क्योंकि प्रभु के शिष्य प्रभु के मृत्यु के बाद अशांत थे, घबराए हुए थे, डरे हुए थे, भयभीत थे, आतंकित थे। आगे क्या होगा, हमारा क्या होगा, कल क्या होगा, हमारे जीवन का आगे क्या होगा, अनेक सवाल उनके मन में थे। इन सभी बातों को लेकर वह विचलित हो रहे थे, इन सभी बातों को लेकर वह परेशान हो रहे थे। इन सभी बातों में हमारा भविष्य क्या होगा, हम लोगों ने सब कुछ छोड़ दिया, सब कुछ छोड़ के हम प्रभु के अनुयायी बन गए, अब हमारा क्या होगा। प्रभु यीशु मसीह को उन्होंने सूली पर चढ़ाया, प्रभु यीशु मसीह को मार दिया, हमारा क्या होगा। इन सभी बातों से वो भयभीत थे। इसलिए यहाँ पर लिखा है, जब शिष्य यहूदियों के भय से द्वार बंद किए एकत्र थे। अब सबसे पहले जब प्रभु यीशु मसीह मरे, सबसे पहला नतीजा प्रभु के शिष्यों पर, प्रेरितों पर यह पड़ा कि वह भयभीत थे, यहूदियों के भय से भयभीत थे, द्वार बंद किए एकत्रित थे।
ईसा उनके बीच आकर खड़े हो गए। तब ईसा उनके बीच में आके खड़े हो गए और उन्होंने क्या कहा? उन्होंने शिष्यों से कहा, तुम्हें शांति मिले। जब अटर कंफ्यूजन था, डिस्टर्बेंस था, तब प्रभु यीशु मसीह अपने प्रेरितों के बीच में, अपने शिष्यों के बीच में आके खड़े हो जाते हैं और उन्हें संबोधित करते हैं, तुम्हें शांति मिले, पीस बी टू you. यानी कि तुम घबराए हुए हो, डरे हुए हो, तुम हर प्रकार से, हर मामले से डिस्टर्ब्ड हो, अपने को लेके, अपने परिवार को लेके, अपने भविष्य को लेके, अब हमारा क्या होगा, हमारे गुरु को तो उन्होंने बाँध के सूली पर चढ़ाया और हमारा क्या होगा, हमने उसका अनुसरण किया, अब यहूदी हमारा क्या करेंगे। हर प्रकार से वो टूट चुके थे। सच ए डिस्टर्बेंस, इस प्रकार के डिस्टर्बेंस के बीच में प्रभु उनके बीच में आते हैं, उनके पास आते हैं और कहते हैं, तुम्हें शांति मिले, पीस बी टू you. इसका अर्थ यह है, जब हमें प्रभु की शांति प्राप्त होगी, हम सेटल हो जाएँगे, हमारा डिस्टर्बेंस से हम लोग सेटल हो जाएँगे। Hallelujah, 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 hallelujah. तो प्रभु हमें शांति का अभिवादन करते हैं और प्रभु ने अपने शिष्यों से भी यही कहा था, जिस घर में तुम जाते हो सबसे पहले वहाँ पर जाके उस घर को शांति का अभिवादन करने के लिए, यीशु के नाम से शांति का अभिवादन करने के लिए प्रभु ने कहा, जिस घर में तुम प्रवेश करते हो उस घर से यही कहो, इस घर को शांति, तो यानी कि प्रभु की शांति। जिस व्यक्ति को प्रभु की शांति का आभास होगा, अनुभव होगा, जिस व्यक्ति के जीवन में प्रभु की शांति का संचार होगा, उस व्यक्ति को दुनिया की कोई भी व्यक्ति की कोई बात, कोई कमेंट, कोई भी आचरण किसी प्रकार से उसको अशांत नहीं कर सकते। इसका अर्थ यह है, प्रभु की शांति को जिसने प्राप्त किया हो, बाहर से किसी भी लोगों से, किसी लोगों के कमेंट से, किसी लोगों के कोई गलत कार्यों से, किसी लोगों ने उसका नाम खराब करने से, किसी लोगों ने उसको किसी प्रकार से उस पर अत्याचार करने से, किसी लोगों ने किसी प्रकार से उन पर संकट या अलग-अलग प्रकार की परेशानी लाने से वो डिस्टर्ब्ड नहीं होगा, क्योंकि प्रभु की शांति जब हमारे दिलों में राज करेगी, हम बाहर के कोई भी तत्वों से, कोई भी बातों से, कोई भी विचारों से, कोई भी विचारधाराओं से, कोई भी धारणा जो प्रचलित हो रही है, उन सभी बातों से हम अशांत नहीं होंगे। Nothing can disturb us from outside when we are filled with the peace of Jesus Christ. No outside thing can disturb us. Nothing can disturb us. Nothing can put us in trouble.
यानी कि प्रभु की शांति का आभास होगा, अनुभव होगा, कुछ भी हमें डिस्टर्ब नहीं करेगा। दूसरी बात, जब हम प्रभु के शांति से भर जाएँगे, जब प्रभु ने कहा तुम्हें शांति मिले, जब हम प्रभु की शांति से भर जाएँगे, हमारे जीवन के द्वारा, हमारे बातों के द्वारा, हमारे व्यवहार के द्वारा, यानी कि मेरे बातों के द्वारा, मेरे व्यवहार के द्वारा, मेरे रहन सहन के द्वारा, मेरे उठने बैठने के द्वारा, मेरे विचारों के द्वारा, मेरे कार्यों के द्वारा दूसरों को भी मैं अशांत नहीं कर पाऊंगा, दूसरों को भी डिस्टर्ब नहीं करूंगा। यानी कि जब मेरे अंदर प्रभु की शांति है, मेरे द्वारा दूसरों को अशांत मैं नहीं करूंगा। जब मेरे अंदर प्रभु की शांति है, दूसरे लोग मुझे अशांत नहीं कर पाएंगे। That is the peace of Jesus Christ. वो है प्रभु यीशु की शांति। इसका मतलब यह है, जब मैं प्रभु की शांति से भर जाऊंगा, इसलिए प्रभु ने कहा तुम्हें शांति मिले। सबसे पहले ये शांति भंग कब हुई? जब पहले पाप हुआ। आदि पाप की बात नहीं कह रहा हूं, वो तो है ही। मेरे जीवन में जब पाप हुआ, डिस्टर्बेंस शुरू हुआ। जो डिस्टर्बेंस मेरे अंदर है, जो टेंशन मेरे अंदर है, जो बीमारी मेरे अंदर है, इन सभी बातों को कनेक्ट किया जाए, वो कहीं ना कहीं यहीं आके रुक जाता है। पाप, पाप डिस्टर्बेंस पैदा करता है, पाप रिश्ता तोड़ता है, पाप दूरियां बनाता है, पाप विभाजन करता है, पाप आशीषों से वंचित करता है। और ये सारे डिस्टर्बेंस कब आते हैं? जब प्रभु की शांति हमारे अंदर नहीं रहेगी। और ये सब चीज़ें होगी, प्रभु की शांति हमारे अंदर नहीं रहेगी। जब प्रभु की शांति आएगी, वो फिर एक बार वो इंसान सेटल्ड हो जाएगा, सभी बातों से ऊपर उभर के आएगा, सेटल्ड हो जाएगा, प्रभु की शांति उसको मिलेगी। बाहरी कोई तत्व, कोई व्यक्ति, कोई शक्ति, कोई ताकत उसको डिस्टर्ब नहीं कर पाएगी। ना ही वह व्यक्ति जो व्यक्ति प्रभु की शांति से भरा हुआ है, अपने विचारों के द्वारा, बातों के द्वारा, रहन सहन के द्वारा दूसरों को डिस्टर्ब नहीं कर पाएगा। यानी कि प्रभु की शांति जिसके अंदर रहेगी, वह व्यक्ति अगर दूसरों को अभिवादन करेगा, प्रभु की शांति का संचार होगा। अब माता मरियम अपने कुटुंबिनी एलिजाबेथ को मिलने गई थी और वहाँ पर वो तीन महीने उनके सेवा सत्कार में लगी रही। जैसे ही वहाँ पर एलिजाबेथ से भेंट हुआ, वहाँ पर जब इस शब्दों से प्रणाम हुआ, प्रणाम प्रभु की कृपा पात्र प्रभु, ये सौभाग्य मुझे कैसे प्राप्त हुआ कि मेरे प्रभु की माता मेरे पास आई। और इस प्रकार से जब प्रणाम आदान प्रदान हुआ, वहाँ पर वो शांति का संचार हुआ। उनके पेट में बच्चे जो थे वो आनंद के मारे उछल पड़ते हैं। वो यानी कि वहाँ पर शांति का अभिवादन हुआ। यानी कि जो व्यक्ति प्रभु के शांति से भर जाता है, वह व्यक्ति दूसरों से मिलता है, अभिवादन करता है, वहाँ पर शांति का संचार होता है।
मान लो जो व्यक्ति प्रभु की शांति से नहीं भरा हुआ है, उसके अंदर डिस्टर्बेंस है, उसके अंदर अलग-अलग प्रकार के प्रॉब्लम्स हैं, अलग-अलग प्रकार के डर है, भय है, घबराहट है, अलग-अलग प्रकार की भावनाएँ वहाँ पर उथल-पुथल हो रही हैं, और वह व्यक्ति दूसरों को अभिवादन करेगा, उसके अंदर जो आत्मा कार्य करेगा अशांति का, वो अशांति फैला देगा, दूसरों के जीवन में अशांति फैला देगा, उनके घर में अशांति फैला देगा। प्रभु हमें इसलिए कहता है तुम्हें शांति मिले, यानी कि हम लोग प्रभु के शांति के दूत बने। जहां हम कहीं भी जाएंगे प्रभु के नाम से लोगों को शांति का अभिवादन करें, ताकि लोगों के जीवन में प्रभु की शांति आए। और जिन लोगों के जीवन में प्रभु की शांति आएगी, वह व्यक्ति व्यक्तिगत रूप से जीवन का निर्माण करेगा, दूसरों के जीवन का निर्माण करेगा, समाज का निर्माण करेगा, परिवार का निर्माण करेगा। इसलिए प्रभु की शांति हम सबों के लिए सख्त ज़रूरत है, आवश्यकता है। अगर प्रभु की शांति नहीं है, हम लोग डिस्टर्बेंस में रहेंगे और डिस्टर्बेंस फैलाते रहेंगे, नुकसान होगा, व्यक्तिगत रूप से, पारिवारिक रूप से, समाज के रूप में नुकसान होगा। इसलिए प्रभु ने चाहा अपने डरे हुए घबराए हुए शिष्यों को मिलते हुए भेंट करते प्रभु ने कहा तुम्हें शांति मिले, तुम्हें शांति मिले। और ये बात बार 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 कहते हुए जब प्रभु के शिष्यों को प्रभु की शांति मिली, तब जाके वो आनंद से, खुशियों से, बड़े हिम्मत से, साहस से बाहर निकल के यीशु का प्रचार प्रचार करने लगे। और जैसे यीशु का प्रचार प्रचार करने लगे और वहाँ पर आशीषें आने लगी, लोग प्रभु के पास लौट के आने लगे। भीड़ के भीड़ फिर एक बार प्रभु यीशु के नाम से लोग एकत्रित हुए, एक मन के और एक प्राण के होने लगे। शुरुआत की कलीसिया में क्या हुआ, जब प्रभु की शांति से भरे हुए उन प्रेरितों ने जगह जगह जाके प्रभु का शांति का संदेश सुनाया, लोग एक मन के और एक प्राण के हो गए। जो कुछ उनके पास था सब इकट्ठा करते हुए सबों के साथ शेयर करते थे, सबों के साथ बांट के खाते थे, जीते थे और प्रसन्न होते थे, प्रभु में आनंद मनाते थे। Hallelujah, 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 hallelujah. इस प्रकार से प्रभु की शांति जब मुझे प्राप्त होगी, जब मैं प्रभु की शांति से भर जाऊंगा, मुझे कोई बाहरी कोई शक्ति, कोई व्यक्ति मुझे डिस्टर्ब नहीं कर पाएगा। जब मैं प्रभु की शांति से भर जाऊंगा, मैं दूसरों को, मेरे वजह से, मेरे सोच में, विचारों में, मेरे कार्य में, मेरे रहन सहन में, मैं किसी को दूसरों को डिस्टर्ब नहीं कर सकता हूँ। Total peace deep within myself. यानी कि जब मेरे अंदर वो शांति रहेगी प्रभु की, मेरे जीवन में आशीषें जाएंगी दूसरों के लिए, खुशियां जाएंगी, प्यार जाएगा, मोहब्बत जाएगी, क्षमा जाएगी, जीवन का संचार होने लगेगा। जब जिससे भी मैं मिलूंगा, अभिवादन करूंगा, उनका प्रभु का जीवन का संचार होगा। और प्रभु चाहता है कि अपने शिष्यों को शांति का अभिवादन करते हुए जाएं, प्रभु की शांति को संदेश को लेकर दूसरों को शांति का अभिवादन करें, लोगों का जीवन का निर्माण करें। और इसी वजह से भाइयों बहनों, उस प्रभु ने हम सबों को चुना है, बुलाया है, ताकि हम सभी प्रभु के शांति का संदेश वाहक बने। जहां कहीं भी जाएंगे हम लोग प्रभु की शांति का प्रचार प्रसार करें। आज के दिन में प्रभु की शांति की सख्त ज़रूरत है, आवश्यकता है हर व्यक्ति के लिए, हर परिवार के लिए, हर घर के लिए, हर समुदाय के लिए, हर गांव के लिए, हर समाज के लिए, हर देश के लिए और पूरे विश्व के लिए यीशु प्रभु की शांति की आवश्यकता है, जिसे प्रभु यीशु ने मृत्यु के बाद, पुनरुत्थान के बाद अपने शिष्यों से मिलते हुए कहा, तुम्हें शांति मिले। वही शांति का संचार हम सबों में होने दीजिए आज के दिन में। वही प्रभु यीशु मसीह के जीवित प्रभु यीशु मसीह की शांति का संचार हम सबों के परिवार में होने दीजिए। वही यीशु की शांति का संचार हम सबों के समुदाय में होने दीजिए। वही यीशु की शांति का संचार हम सबों के समाज में, गांव में, देश में, हमारे राज्य में, देश में होने दीजिए, क्योंकि प्रभु की शांति की सख्त ज़रूरत है। जब प्रभु की शांति आएगी, हमें कोई डिस्टर्ब नहीं कर पाएगा। किसी ने कुछ भी कहा हो हमारे बारे में, हमारे लिए, हमारे पीठ पीछे या हमारे आगे, हमें उन सभी बातों से विचलित होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जब प्रभु की शांति हमारे अंदर रहेगी, उस बात को झेल पाएगी, सुन पाएगी और इस प्रकार से हम शांति का अग्रदूत बनेंगे, शांति का प्रचार प्रसार करने वाले बनेंगे। अगर प्रभु की शांति नहीं रहेगी, किसी ने थोड़ी सी बात किसी ने कह दी, एक छोटा सा कमेंट कर दिया, थोड़ी सी गलत बात फैला दी, तुरंत हम डिस्टर्ब हो जाएंगे। क्यों डिस्टर्ब हों? प्रभु में स्थिर रहें, प्रभु में दृढ़ रहें, प्रभु में अटल रहें। प्रभु की शांति हम सबों के दिलों में रहे, प्रभु की शांति हमारे जीवन में रहे, प्रभु की शांति हमारे परिवारों में रहे और प्रभु की शांति में हम जिएंगे। दूसरों के लिए प्रभु का शांति का संचार करेंगे, दूसरों के जीवन का निर्माण करेंगे, दूसरों को जीवन देने वाले बनेंगे। प्रभु यीशु जब इस दुनिया में थे, लोगों ने प्रभु यीशु के ऊपर अलग-अलग प्रकार की टिप्पणियाँ की। लोगों ने कहा, ये तो पापियों का मित्र है, ये पापियों के साथ जाता है, उनके साथ भोजन करता है, ये तो खाता पीता है, ये तो पेटू है, ये तो पियक्कड़ है, ये पापियों का मित्र है। कितना कुछ प्रभु के लिए कहा। प्रभु ने उनसे जाके पूछा नहीं, तुमने ऐसा क्यों कहा, ऐसा क्यों बोला? प्रभु ने नहीं पूछा, क्योंकि उनके अंदर शांति थी, बाहर का कोई तत्व उन्हें डिस्टर्ब नहीं कर सकता था। वही शांति हम सबों के लिए आवश्यकता आज के दिन में। आज के दिन में परिवार में लड़ाई झगड़ा क्यों है? छोटी छोटी बातों को लेकर लड़ाई झगड़ा क्यों होता है? क्योंकि लोग यीशु के शांति से नहीं भरे हुए हैं। लोग अशांत हैं और अशांत व्यक्ति दूसरों को अशांत करता है, परेशान व्यक्ति दूसरों को परेशान करता है, डिस्टर्ब व्यक्ति दूसरों को डिस्टर्ब करता है। इसलिए प्रभु की शांति से हम सभी भर जाएं। प्रभु की शांति से भर जाएंगे, प्रभु की शांति का संचार होगा। जहां प्रभु की शांति का संचार होगा, वहां पर जीवन आएगा। प्रभु ने यही कहा, तुम्हें शांति मिले। इसलिए प्रभु यीशु मसीह पुनरुत्थान के बाद अपने शिष्यों को बार बार यही कहता है, तुम्हें शांति मिले, तुम्हें शांति मिले, तुम्हें शांति मिले, पीस बी टू you. और वही शांति का अनुभव जब हम करेंगे, हमारे जीवन में कितना आनंद आएगा, कितनी खुशियां रहेंगी। और उसी आनंद को, उन्हीं खुशियों को हम अपने दिन प्रतिदिन के जीवन में एक दूसरे के साथ बांटते रहेंगे। वही प्रभु हमें शांति दे, हमें आनंद दे, हमें खुशियां दे, हमें आशीष दे। पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर, आमीन।